गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबका अनअकैडमी पे, इस हिंदी चैनल पे। और उम्मीद करता हूँ कि आपके परिवार में सब अच्छे से होंगे, आप भी बहुत अच्छे से होंगे। आज हम ऑलमोस्ट हमारी ये पांचवी क्लास है जहाँ पे हम लोग modern indian history के करंट अफेयर्स के साथ साथ अपने लेक्चर्स को कंप्लीट कर रहे हैं। I welcome all of you on Unacademy let's crack it Hindi channel. और I hope कि आप लोग सब अच्छे से होंगे, परिवार में भी सब अच्छे से होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। एक बार बता दीजिएगा कि मेरी आवाज़ आपको क्लियर सुनाई दे रही है और आप मुझे प्रॉपरली सुन भी पा रहे हैं। हाय जतिन वर्मा, आवाज़ क्लियर आ रही है बेटा? सब कुछ क्लियर है? आज जिस टॉपिक के बारे में हम पढ़ने के लिए जा रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि आपने इससे पहले शायद ये टॉपिक पढ़ा होगा। और आज जिस कमेटी के बारे में मैं बात करूंगा, ये कमेटी इंडिया के अंदर 1929 में बनाई गई थी। 1929 के अंदर ये कमीशन इंडिया की तरफ अराइव होता है। बेसिकली आप में से बहुत सारे बच्चों ने, अगर हम मैं बुक की बात करूं तो इसे एक्चुअली ये करंट में है तो इसलिए इसके ऊपर पढ़ने को मिलता है, बट उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इससे पहले भी पढ़ा हो इस कमेटी के अंदर क्या-क्या चीज़ें लिखी गई थी। अब ये प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा भाई, मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। मेंस के लिए क्यों इंपॉर्टेंट होगा वो भी बताऊंगा, और प्री में कहाँ से क्वेश्चन निकाले जा सकते हैं वो भी हम लोग देखेंगे। So before I should start, crack UPSC GS with India largest learning platform पे आप सबका स्वागत है, जहाँ पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर आपको मिलते हैं, जिनके साथ थ्रू आउट the year आप अपनी जर्नी यूपीएससी की ये आपको आपके साथ रहते हैं और आपको सही गाइड करते हैं कि किस तरीके से यूपीएससी की प्रिपरेशन की जाती है। Do follow me on UPSC mentor YouTube channel, और आप यूपीएससी मेंटर यूट्यूब चैनल का टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको मेरी क्लासेस के रिगार्डिंग अपडेट्स मिलेंगे। और यहीं पे आपको इन फ्यूचर जो है आने वाली क्लासेस भी देखने को मिलेंगी। और उम्मीद करता हूँ कि हम लोग एक अच्छे सेशंस करते रहें। जैसे आ, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि ये जो सेशन हमने किया, ये क्लासेस जो थर्टीन ऑफ सितंबर तक चलेंगी, काफ़ी कुछ नई चीज़ें आपको सीखने को मिली। और इसी तरीके से कोशिश करूँगा कि हर दिन कुछ नया आपके लिए आए। यूपीएससी मेंटर टेलीग्राम चैनल की लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे दी गई है, ताकि आपको वहाँ पे पीडीएफ और क्लासेस की जानकारी भी मिलती रहे। और साथ-साथ में ही अगर आप लोगों ने Unacademy की लर्निंग ऐप डाउनलोड नहीं की है तो पहले आप Unacademy की लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लें, और अगर आपने कोई भी क्लास मेरी मिस की है तो आपको सर्च करना है Suhail Turkie, आप वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और आपको आने वाली क्लासेस की नोटिफिकेशन भी मिलती रहेगी। Unacademy की तरफ से लेजेंड विजडम सीरीज़ जो है वो कंटिन्यूसली चल रही है और कल हम लोग फिर से दोबारा मिलेंगे मैराथन क्लास के अंदर, जहाँ पे 10 एजुकेटर एग्जैक्टली 10 आवर के लिए आपकी क्लासेस लेंगे और मेरी क्लास कल 12 बजे है। अब लास्ट मंथ है, प्राइस जो है वो हाइक होने वाली है। अगर आप में से कोई भी बच्चा प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए जाना चाहता है, so this was the best time to join with Unacademy. Ultimate subscription to crack UPSC, unlimited live batches आपको इसमें मिलते हैं। नियर अबाउट 19 ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं। 101 टेस्ट सीरीज आपको प्री और मेंस और ऑप्शनल के साथ में मिलती है और 20 फिजिकल बुक्स आपको Unacademy की तरफ से प्रोवाइड की जाती हैं। 1 ईयर, 2 ईयर और 3 ईयर के बैचेस जो 2022, 2022 और 2023 के लिए जा रहे हैं, राइट टाइम और 2024 के लिए 49,500 फॉर 1 ईयर, 72,000 फॉर 2 ईयर एंड 3 ईयर के लिए 90,000। अब देखिएगा कि इसमें आपका ऑप्शनल भी इंक्लूड है और आपको बुक्स वगैरह भी सब कुछ मिल रही हैं। सो एक राइट टाइम क्यों हमें कॉम्बो ज्वाइन करना चाहिए और ये बड़े लिमिटेड टाइम के लिए ये है। सो होपफुली आप लोग सब इसमें ज्वाइन करेंगे। और अगर आप देखेंगे तो अभी जो है इसकी प्राइस बहुत कम कर दी गई है। 49,679 में आप लोग जो है पूरा कोर्स ले सकते हैं। अगर 3 साल के लिए जाते हैं तो 87,267 rupees including 3 years and plus optional, तो बहुत बड़ी बात है भाई। 20 बुक्स आपको Unacademy की तरफ से मिलती हैं, G S one, G S two, G S three, G S four, updated current affairs. और ये वो बुक्स हैं जो टॉप एजुकेटर्स के द्वारा बनाई गई हैं। कल एक बच्चे की मुझे एक कॉल आई थी कि सर बहुत अच्छी बुक्स हैं, पढ़ने में बहुत इजी लग रही हैं, इजी लैंग्वेज है। सो आपको बुक्स की टेंशन भी लेने की ज़रूरत नहीं है, इसी में आपकी बुक्स भी कवर हो जाएंगी, यानी आपके एड्रेस पे ही पहुंचा दी जाएंगी। वेरी इजी। अगर आप में से कोई बच्चा जो है जिसको लगता है कि वो Unacademy के साथ इसलिए नहीं जुड़ पा रहा है क्योंकि सर फाइनेंशियली थोड़ा सा इशू है, तो उसके लिए आप ईजीएस्ट वे ये है कि आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो बहुत ही ईजी वे में आपको मिल सकता है। और मैं नहीं चाहता हूँ कि ना तो Unacademy की तरफ से कोई चाहेगा कि आप लोगों के बीच में कोई ऐसी दिक्कत आए कि किसी चीज़ के कारण आप जो है Unacademy के साथ ना जुड़ पाएँ। आप जब भी प्लस और आइकॉनिक बैच के साथ जुड़ते हैं तो आइकॉनिक और प्लस में आपको ये मिलता है कि पर्सनल गाइडेंस, आपको एक गाइड मिल जाता है ताकि आपको एग्ज़ाम के बारे में वो बताते रहें। और प्लस सब्सक्रिप्शन में आप लोग live classes, weekly structured courses, expert guidelines आपको मिलती रहेंगी।
Please do participate in the free test series and here you can use my code SUHAIL10. यहाँ पे आप SUHAIL10 कोड यूज़ करेंगे। अगर आप कोड मेरा यूज़ करते हैं तो I will be there for to mentor for you period of 1 year और 2 ईयर। और मैं चाहूँगा कि, uh, इस जर्नी में मैं आप लोगों का साथ दूँ, आपके साथ रहूँ, आपकी कुछ मदद कर पाऊँ। मतलब, मतलब एक बहुत अच्छी बात होती है कि एक टीचर के लिए सबसे अच्छी बात है कि वो बच्चों को गाइड करे प्रॉपरली। और मेरे लिए भी ये खुशी की बात होगी कि अगर मैं आपकी इस जर्नी का एक छोटा सा हिस्सा बन पाऊँ। आ, कुछ कैंडिडेट जिनका ऑलरेडी जीएस कंप्लीट है और वो सिर्फ ऑप्शनल के लिए जुड़ना चाहते हैं, तो ऑप्शनल के लिए you have to pay only 24,750 by using my code SUHAIL10. और optional almost we have started 19 optionals, 19 optional subjects start किए गए हैं अनअकैडमी की तरफ से। तो एक वो भी एक अच्छा है अनअकैडमी की तरफ से। आप please do participate the scholarship test every Sunday 11 बजे होता है। यूज़ माई कोड SUHAIL10, आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और अगर आपका स्कॉलरशिप टेस्ट में भी क्वालिफाई हो जाता है तो फिर भी आपको सब्सक्रिप्शन मिल जाएगी। और, अ, अनअकैडमी के साथ आप, अ, जुड़ें। और ये हमारे नए बैचेस हैं, 1 ईयर के बैच, और इसी 15 को मैं भी अपना बैच लॉन्च कर रहा हूँ प्लस कोर्सेज में, जहाँ पे हम लोग मॉडर्न, मिडाइवल, एंशिएंट और आर्ट एंड कल्चर की बात करेंगे। Never miss a class. Special features के क्लासेस में अगर आप, अ, देखते हैं तो आपको एक बड़ा अच्छा ऑप्शन मिला है अनअकैडमी की तरफ से कि आप क्लास के अंदर ही अपने टीचर से कोई भी डाउट उसी समय पूछ सकते हैं, यानी आप टीचर के साथ डायरेक्टली बात भी कर सकते हैं। Unacademy, let's crack it. So let's start आज का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ कि इससे पहले आपने ये टॉपिक पढ़ा हो, करंट में है तो उम्मीद करता हूँ कि कभी आपने या जब modern indian history आपने पढ़ी होगी तो इस कमेटी के बारे में आपने पढ़ा होगा। अब प्लीज़ अपने नोट्स खुद बनाइएगा। बहुत बार ऐसा होता है कि हम, अ, कॉपी पेस्ट करने में लग जाते हैं। मैं ये, मैं ये चाहता हूँ कि आप, अ, समझें, अच्छे से अंडरस्टैंड करें। और जो 2021 के लिए एग्ज़ाम देने के लिए जा रहे हैं भाई, ज़रा देख लीजिएगा कि क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। अ, कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने इस कमेटी के बारे में पढ़ा होगा। ये कमेटी जो है Hartog Committee 1929 को बनाई गई थी। आए ज़रा इस कमेटी के बारे में ज़रा अच्छे से पढ़ लेते हैं और एक बैकग्राउंड में आपको बता दूं, आप लॉर्ड डलहौजी को दिमाग में रखिएगा। लॉर्ड डलहौजी जब इंडिया के गवर्नर हुआ करते थे, बहुत अच्छे से सुनिएगा पहले, ये 3 फेजेस के अंदर चलेगी क्लास, तो आपको बिल्कुल बैकग्राउंड पता होना चाहिए।
जब लॉर्ड डलहौजी इंडिया के गवर्नर बने तो भारत के अंदर एजुकेशन के ऊपर बात होना शुरू हो गई, क्योंकि ये वही लॉर्ड डलहौजी हैं जिनके समय में वो डिस्पैच आया था। आ, उम्मीद करता हूं कि मैंने लॉर्ड डलहौजी के बारे में बड़े अच्छे से पढ़ाया था और आप वुड डिस्पैच को भी जानते हैं कि जब वो आए थे और उन्होंने एक रिकमेंडेशन दी थी कि भारत के अंदर किस तरीके का शिक्षा का नियम, किस तरीके की एजुकेशन, किस तरीके का सेटअप होना चाहिए। उम्मीद है कि थोड़े बच्चे एग्री करेंगे अगर वो इतना भी लिख दें कि हाँ सर हमें पता है। जब वुड डिस्पैच अपनी कुछ रिकमेंडेशन रखता है कि हम भारत के अंदर इस तरीके की शिक्षा लाएंगे, इंग्लिश एजुकेशन देंगे, प्राइमरी एजुकेशन बनाएंगे, कॉलेज बनाएंगे, यूनिवर्सिटी बनाएंगे, उसके कुछ ही समय के बाद लॉर्ड डलहौजी को वापस बुला लिया जाता है और ये जितना भी काम है रुक जाता है, यानी वुड डिस्पैच की रिकमेंडेशन काम नहीं हो पाता, इंप्लीमेंट ही नहीं हुआ। कारण ये था कि उस समय बहुत ज़्यादा उथल-पुथल हो रही थी अंग्रेज़ों के यहाँ पे, और उसी के बीच में लॉर्ड कैनिंग को दोबारा से इंडिया का नया गवर्नर जनरल बना दिया गया। लॉर्ड कैनिंग को आप जानते होंगे जो लॉर्ड डलहौजी के बाद बने। फिर इसी बीच में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी आ गई, कुछ चीज़ें ऐसी थी जो नहीं हो पाई, और जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति खत्म हुई तो फिर लॉर्ड कैनिंग ने वही सारी चीज़ें जो लॉर्ड डलहौजी ने बोला था और वो डिस्पैच ने कहा था उसको सीधा वैसे ही इंप्लीमेंट कर दिया, यानी कि वैसे के वैसे ही बता दिया। होपफुली ये चीज़ भी आप पहले से ही जानते थे। कुछ समय के बाद समय समय से भारत के अंदर अंग्रेजों ने इस एजुकेशन सिस्टम के साथ बदलाव करने की कोशिश की। ज्यादातर उनका यही मानना था कि अगर भारत को आगे बढ़ना है तो अंग्रेजी भाषा का इस्तेमाल करना पड़ेगा, यानी ज्यादातर इंग्लिश एजुकेशन देनी पड़ेगी। यह बात तब आई जब लॉर्ड कर्जन के समय में भी एजुकेशन सिस्टम को उसने अपने अंडर किया, और याद होगा कि लॉर्ड कर्जन ने जिसने विभाजन भी किया था उसने कुछ एक्ट पास किए थे जिसको हम यूनिवर्सिटी एक्ट ऑफ 1904 भी कहते हैं। उम्मीद है कि यह भी आपको पता होगा, ये सब जानते हैं। उसके बाद लॉर्ड कर्जन के जाने के बाद फिर से इंडिया के अंदर राजनीतिक तौर पे बहुत ज़्यादा बदलाव आता है, लेकिन भारत के ज़्यादातर जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं वो उस समय भी यही कहते हैं कि भारत को एक अच्छे एजुकेशन की ज़रूरत है, और वो एजुकेशन नहीं जो अकॉर्डिंग टू द अंग्रेजों के हो, अकॉर्डिंग टू जो इंडिया के लोग चाहते हैं वो होनी चाहिए। इस बीच में बहुत सारी कमीशंस, कमिटीज आई, चली भी गई, लेकिन भारत का जो सिस्टम था एजुकेशन का वो फ्लॉप रहा, बिल्कुल फ्लॉप रहा।
इतना तो आप जानते होंगे। यह समय था 1929 का, जब भारत के अंदर एक ऐसी कमेटी बुलाई गई जिस कमेटी को आज भी हम याद करते हैं। और क्या आप जानते हैं कि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी इंडिया में इंप्लीमेंट की गई वो सेम वही पॉलिसी थी जो Hartog Committee के अंदर 1929 के अंदर आई थी। शायद आपको सुन के अजीब लगा होगा कि क्या 1929 के अंदर Hartog Committee जो आई थी वो भारत के अंदर क्यों आई और उन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी थी, क्या वो इंप्लीमेंट हुई? और जो भारत के अंदर 2021 के अंदर जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी हमने जुलाई के अंदर लेके आए, पेंडेमिक के दौरान ही हमने इंप्लीमेंट कर दिया, क्या आप जानते हैं कि वो बहुत ज़्यादा सेम है वैसे ही जैसे Hartog Committee हुआ करती थी जो अंग्रेजों ने दी थी। आज इस कमेटी के बारे में बात भी करेंगे और साथ में ये जानने की कोशिश करेंगे कि इसको Hartog Committee क्यों कहा गया और 1929 में कैसे हो सकता है सर, क्योंकि 1929 में भारत एक डिमांड कर रहा था जिसको पूर्ण स्वराज कहा जाता था, यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात की जा रही थी। इसी बीच में अंग्रेज अपनी भी चालें चल रहे थे। आज इस कमेटी के बारे में पढ़ेंगे और उम्मीद करता हूं कि इस कमेटी को पढ़ने के बाद आप अंडरस्टैंड करेंगे कि कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो आज भी भारत में चल रही हैं। और क्या आपको लगता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आपने इंप्लीमेंट करवाई वो सक्सेसफुल हो गई या नहीं, उस पर भी एक चिन्ह बना पड़ा हुआ है। आज पूरा ब्रीफली पढ़िएगा और इसके बाद कोई भी क्वेश्चन यहां से आप गलत मत करिएगा। और इस कमेटी की चीजें बुक के अंदर नहीं दी गई हैं, दी गई भी हैं तो छोटी सी दी गई हैं। ये आप कमेटी हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी कमेटी जो है वो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो हमें थोड़ा सा history बैकग्राउंड देखना पड़ेगा कि कहीं हमसे वही गलती तो नहीं हो रही है जो ऑलरेडी हो चुकी है। सबसे पहले ये कमेटी अपॉइंट की गई। कमेटी जो अपॉइंट की गई थी, इस कमेटी को इसलिए अपॉइंट किया गया था अंग्रेजों के द्वारा कि हमें करना है सर्वे। अब ये वोट बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, हम सर्वे करेंगे, हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से भारत के अंदर जो ग्रोथ है एजुकेशन की वो हो रही है या नहीं हो रही है। बड़ा अच्छा समझिएगा। मैं आज भी चाहता हूं कि जो हालात भारत के हैं, मैंने दो दिन पहले अपने बच्चों को इंडियन सोसाइटी के अंदर बताया था कि एजुकेशन सिस्टम का हाल ठीक नहीं है। प्राइमरी एजुकेशन बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है, बच्चा बिल्कुल स्कूल जाना नहीं चाहता, ना उसको न्यूमेरिकल्स के बारे में पता है, ना वो रीडिंग करना जानता है। डिप देखा हमने, मैंने एक बहुत, बहुत बड़ी रिपोर्ट आपको पढ़ाई थी, याद करिएगा दिमाग में। अब यह समय है कि एक वैसा ही सर्वे हो।
जिस तरीके से Hartog Committee के अंदर एक सर्वे करवाया गया था भारत के अंदर, बहुत पुरानी बात कर रहा हूं, इसका मेन मकसद था कि क्या भारत के अंदर कोई ग्रोथ आई भी है एजुकेशन में या नहीं। याद रखिएगा इस कमेटी का मेन मकसद। क्या आप नहीं चाहते कि हम लोगों को अब एक ऐसे सर्वे करना चाहिए? एक सर्वे हो चुका है, उस सर्वे में तो बिल्कुल क्लियर है कि प्राइमरी एजुकेशन सिस्टम इंडिया का इस समय बहुत बुरे हाल में है। प्राइमरी एजुकेशन की बच्चों की बात कर रहा हूं, कोई बच्चा स्कूल नहीं आना चाहता है, कोई भी बच्चा रीडिंग नहीं करना, रीडिंग में तो बिल्कुल ही खत्म है, रीडिंग तो बिल्कुल खत्म है। अब उसके पीछे आप देखिएगा कि ये कमेटी जो बनाई गई इसके मेन रीजन क्या-क्या थे, बहुत अच्छे से समझिएगा बेटा, बड़ी ईजीएस्ट है और बहुत फायदा होगा अगर आप इसको देखेंगे। और ये आपको आगे फायदा इसलिए देगा क्योंकि ये सेम वही है जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर आपको देखने को मिलता है। मेन फीचर्स के तौर पे अगर देखेंगे, there was a scanty growth, बहुत ही ज्यादा मतलब एक ऐसी ग्रोथ जिसको आप ना ज्यादा अच्छा कह सकते हैं ना ज्यादा बुरा कह सकते हैं। भारत के अंदर अंग्रेजों के समय में अब ये समझ में नहीं आ रहा था कि क्या सच में हम एजुकेशन में आगे हैं भी या नहीं है। खासकर जब हम अपनी लिटरेसी रेट की बात करते हैं in India, there was a problem, यानी इस कमेटी ने एक प्रॉब्लम फाइंड आउट की थी उस समय। देखिए ये प्रॉब्लम आज भी भारत के अंदर है, वेस्टेज एंड स्टैग्नेशन। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है किसी भी एजुकेशन, वो तब आती है, इसको कहते हैं हम वेस्टेज एंड स्टैग्नेशन। होपफुली आपने इससे पहले पढ़ा होगा। भारत में प्राइमरी लेवल पे सबसे ज्यादा है, जब बच्चा स्कूल आता है, कुछ दिनों के लिए आता है, दूसरी तीसरी क्लास तक पढ़ता है, फिर उसके बाद छुट्टी मार देता है, फिर वापस स्कूल का मुंह कभी देखता नहीं है। यानी उसने स्टार्ट तो किया लेकिन एंड नहीं किया। गलती कहां हुई? वो वेस्टेज हो गया है, स्टैग्नेशन, स्टैग कर गया वो। एक दिक्कत तो सबसे बड़ी बात है कि बच्चा स्कूल आ नहीं रहा है। अब वो आया और थर्ड फोर्थ क्लास में भाग गया और फिर उसने वापस दोबारा उस स्कूल का चेहरा नहीं देखा। यही वो कमेटी थी जिसने सबसे पहले भारत के अंदर ये देखा कि भारत के अंदर बहुत ज्यादा वेस्टेज है और स्टैग्नेशन, और वो भी प्राइमरी लेवल के ऊपर, यानी कि छोटी ही उम्र में बच्चा स्कूल छोड़ के चला जाता है। कौन है इसका कारण? आप, मैं, स्कूल, एनवायरनमेंट, हमारा करिकुलम, कौन है इनमें? अब ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी हमने बनाई, क्या वो हमारा वेस्टेज और स्टैग्नेशन को ठीक कर सकती है?
ये भी देखने वाली बात होगी। उसके बाद देखिए कितनी अच्छी कमेटी थी, क्योंकि ये अंग्रेजों के समय दी गई, तो अंग्रेज चाहते तो कहते कि यार हमें क्या करने की जरूरत है, कोई भी रिपोर्ट, लेकिन जो रिपोर्ट आई वो बहुत ही फैक्चुअल थी और बहुत सही स्टैंडर्ड तरीके से ये कमेटी थी। इसके बाद इन्होंने ये कहा कि भारत के अंदर जो हम लोग एजुकेशन दे रहे हैं बच्चों को, उनको ऐसा लगा कि ये ग्रेट वेस्ट ऑफ मनी है, पैसा जाया हो रहा है। आज भी बहुत सारे लोग ऐसा ही बताते हैं कि बच्चों के ऊपर जो पैसा खर्च किया जा रहा है या गवर्नमेंट की जो स्कीम आती है वो बिल्कुल पैसा जाया हो रहा है, क्योंकि बच्चों को वो मिल ही नहीं रहा है जो उनकी डिमांड है, यानी ग्रेट वेस्ट ऑफ मनी। अब देखिए ये Hartog Committee कहती है और आज भी यही हाल है मेरे भाई। और इस कमेटी ने जब सर्वे किया तो उनको ये लगा कि सारा पैसा जो है वो वेस्ट है, एज जो स्टूडेंट हमारे हैं वो स्कूल को छोड़ के जा रहे हैं before completing the particular stage of education, क्योंकि या तो वो लोग जो आजकल एक कंसेप्ट बन चुका है कि हम लोग मिड डे मील देते हैं, क्या बच्चा हमारा खाली मिड डे मील खाने के लिए आता है? हमारा एक जो गोल था कि एक स्टेज को वो पार करे, स्टेज कैसे रखे हम लोगों ने, primary stage, middle stage, higher stage, लेकिन ये बच्चे बिल्कुल भी उस समय किसी स्टेज को पार नहीं करते थे, बीच में छोड़ के चले जाते थे। और Hartog Committee के मुताबिक अगर अंग्रेजी सरकार भारत में कोई पैसा दे रही है तो वो बिल्कुल वेस्ट है, क्योंकि बच्चा बिल्कुल पढ़ ही नहीं रहा। अगर पढ़ भी रहा है तो किसी स्टेज के ऊपर नहीं पहुंच रहा है, फर्स्ट क्लास, सेकंड, थर्ड, उसके बाद छुट्टी। क्या आज भी भारत के अंदर ऐसा हो रहा है? क्या हमारे पास ऐसे स्कूल हैं जहां पे बच्चा स्टार्ट तो करता है लेकिन एंड नहीं कर पाता है? अब ये कह रहा है ये प्राइमरी एजुकेशन है। अब यही एजुकेशन जब उन्होंने देखी कि सेकेंडरी लेवल पे क्या हाल है, तो सेकेंडरी लेवल पे और बुरा हाल देखने को मिला। अब सेकेंडरी एजुकेशन की बात करते हैं तो आपको ये पता चलेगा कि सेकेंडरी एजुकेशन लेवल पे जो प्राइमरी एजुकेशन के बाद हम जाते हैं, there was a great waste of effort, जो पढ़ाया जा रहा है वो गलत है। चलें अगर वो सेकेंडरी लेवल पे आ भी गया, अगर उसने किसी तरीके से प्राइमरी एजुकेशन पास कर भी दी, लेकिन जो वो सेकेंडरी लेवल पे पढ़ रहा है एफर्ट ही गलत लग रही है। क्यों? Due to the immense number of failure at the matriculation examination, क्योंकि बच्चा मैट्रिक का एग्जाम पास ही नहीं कर रहा है। मैट्रिक का एग्जाम यानी कि टेंथ।
सेम कहानी आजकल भी ऐसे ही है। ये जो मैट्रिकुलेशन का एग्जाम होता था, ये बहुत बड़ा एग्जाम, अब तो हम लोगों ने ग्रेड सिस्टम कर दिया, उनके मुताबिक एफर्ट ही गलत हो रही है। Hartog Committee ने प्राइमरी एजुकेशन को सबसे बड़ा फॉल्ट माना, फिर कहा कि भारत के अंदर जो सेकेंडरी एजुकेशन है वो भी एक फॉल्ट है। तो इनके मुताबिक ये कहा गया था कि जो अंग्रेज पैसा खर्च कर रहे हैं बेटर है वो ना ही करें, क्योंकि कोई फायदा हो ही नहीं रहा है बच्चों का। ये दो फॉल्ट सबसे बड़े थे और यही दो फॉल्ट मुझे आज भी दिखते हैं, अभी भी दिखते हैं, क्योंकि हमारे प्राइमरी एजुकेशन आज भी सेम वैसे ही रन कर रहे हैं जैसे 1947 के पहले पहले हुआ करता था। उसके बाद अब क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, इन्होंने रिकमेंडेशन दी। अब ये रिकमेंडेशन जरा पढ़िए। इन्होंने कहा कि अगर भारत को आगे बढ़ना है और वाकई में अंग्रेजी सरकार अगर मदद करना चाहती है भारतीयों की, तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन क्या करना पड़ेगा, डाइवर्सिफाइड कोर्सेज हमें लाने पड़ेंगे जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इस बार दिए गए। खाली ऐसा मत करें कि इंग्लिश एजुकेशन या पर्टिकुलर कोई कोर्स आपने रख दिया है, आप एक काम करिए, कोर्सेज को बढ़ा दीजिए। हमारे यहां पे जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई उसमें यही था कि हम भी डाइवर्स कर दें, खाली बच्चे के पास कुछ ऑप्शन ना रहे। हो सकता है कि बच्चे के अंदर कुछ अलग क्वालिटीज हों, सिंगिंग हो गई, डांसिंग हो गई, वोकेशनल एजुकेशन हो गई, ट्रेनिंग हो गई। सेम यही 1929 के अंदर जब ये प्रॉब्लम प्राइमरी और सेकेंडरी लेवल पे देखी गई तो इनकी रिकमेंडेशन, Hartog Committee की रिकमेंडेशन के मुताबिक डाइवर्सिफाइड कोर्सेज होने चाहिए in the middle school which met the requirement of majority of the student, जो स्टूडेंट की नीड को फुलफिल कर पाए। आप लोग नहीं जानते थे, तभी मैं कहता हूं कि क्या न्यू एजुकेशन पॉलिसीज का Hartog Committee से कोई लेना देना है, अभी और भी पता चलेगा आपको। प्लस इस कमेटी ने एक और रिकमेंडेशन दी, एक और बात कही कि हमें क्या करना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा हमें इंडस्ट्रियल और कमर्शियल कैरियर्स के ऊपर लड़कों को ज्यादा ध्यान देना चाहिए, जिसको आज भी हम कहते हैं वोकेशनल ट्रेनिंग, जहां पे एक बच्चा at the end of the middle school stage उसको कोई जॉब मिल जाए। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर में भी हमने यही चीज डाली है कि बच्चा बिल्कुल अपने पांव पे खड़ा हो जाए और उसको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। Hartog Committee 1929 कहती है ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो इस बार बनी। अब दिक्कत जरा देखिएगा क्या हुआ, दोनों में कॉमन क्या है।
मैं दोनों का बाद में पूछूंगा आपसे, वैसे आप लोग 99% तो जानते ही हैं। उसके बाद इसका एक और जो सबसे अच्छा रिकमेंडेशन देखने को मिली, इन्होंने कहा था कि improvement of the university education, कि अगर गलती से बच्चा यूनिवर्सिटी तक पहुंच भी गया, प्लीज वहां पे इंप्रूवमेंट करने की जरूरत है, क्योंकि सबसे ज्यादा उस समय प्रॉब्लम जो थी कि अगर कि यूनिवर्सिटी के अंदर कोई बच्चा जाता था वो ज्यादातर लीडर बनने की कोशिश करता था, जो आज भी आपको देखने को मिलता है। यूनिवर्सिटी एजुकेशन, विमेन एजुकेशन की बात तब कही गई थी। आज सुबह मॉर्निंग में हमने एनडीए के बारे में पढ़ा। एजुकेशन ऑफ माइनॉरिटीज, इनको पढ़ाने की जरूरत है। रिकमेंडेशन देखें कितनी अच्छी है। और बैकवर्ड क्लासेस, जो इंडिया की न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसमें हमने इन्हीं की बात की है, इन्हीं की बात की गई। यूनिवर्सिटी को ठीक करो, बेसिक स्कीम एजुकेशन को ठीक करो, education of, uh, minorities, backward classes किस तरीके से ऊपर आएंगी। Hartog Committee और न्यू एजुकेशन पॉलिसी कमेटी में कुछ सिमिलैरिटीज दिख रही हैं बेटा, बहुत दिख रही हैं रिकमेंडेशन के तौर पे। अब ये बंदा बड़ा अच्छा था जिसने ये कमेटी दी थी, उनका नाम ये इनको याद रखिएगा, बड़े अच्छे हैं ये, और इन्होंने कभी वैसी कोई बात की नहीं है तो इसलिए मैं कह रहा हूं। इनका पूरा नाम सर फिलिप्स जोसेफ हॉटेक था, इसीलिए इनका इस कमेटी को Hartog Committee के नाम से भी जाना जाता है। वैसे पूरा नाम सर फिलिप्स जोसेफ हॉटॉक के नाम से थे, और जो इंडिया में आए और उन्होंने रिकमेंडेशन दी थी। इनका एम था more attention to the mass education, ज्यादा से ज्यादा बच्चे पढ़ें। देखिए कितनी अच्छी बात है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी का एम भी यही है। इनकी सबसे बड़ी बात यह थी कि जो हम लोगों को टीचिंग देनी है, इन्होंने ज्यादातर प्रमोशन ऑफ टेक्निकल और कमर्शियल एजुकेशन के ऊपर ज्यादा ध्यान दिया। न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी यही चीज कहती है कि हमें टेक्निकल एजुकेशन देनी है और by university to control the problems of the unemployment, ताकि हम लोग अगर बच्चों को टेक्निकल एजुकेशन दे पाए तो अनएम्प्लॉयमेंट खत्म होगी। न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी यही कहती है कि अगर आप ट्रेनिंग देंगे, आप ऐसे कोर्सेज पढ़ाएंगे तो अनएम्प्लॉयमेंट खत्म होगी। तो ये है कॉपी और ये है पेस्ट जो हमें Hartog Committee के अंदर देखने को मिला, अंग्रेजों के द्वारा रिकमेंडेशन दी गई। बड़ी अच्छी रिकमेंडेशन थी, लेकिन इसने एक और चीज बहुत अच्छी बोली थी जो आज हमें करने की जरूरत, जो रिपोर्ट हमें प्राइमरी एजुकेशन से मिली कि भारत के अंदर प्राइमरी एजुकेशन बिल्कुल खराब हो चुकी है पेंडेमिक की वजह से। सबसे पहले इन्होंने कहा कि प्राइमरी एजुकेशन को आप प्राइमरी नहीं क्वालिटी एजुकेशन बना दीजिए, बड़ी अच्छी बात।
दूसरी चीज, ज्यादा से ज्यादा जो टीचर आपके पास है उनकी जो सैलरी है, पे जो है वो बढ़ा दो आप, क्योंकि आप टीचर की सैलरी को बढ़ाएंगे तो वो ज्यादा से ज्यादा काम करने की कोशिश करेगा। ये वैसे इनकी रिकमेंडेशन है, अच्छी बात है, टीचर थोड़ा बहुत पैसा कमाएगा तो डेफिनेटली मेहनत भी थोड़ा ज्यादा करेगा। एक और थी कि स्कूल की कंडीशन को बहुत अच्छा कर दिया जाए, ऐसा ना हो कि बच्चों को आप इस हालत में बिठा रहे हैं कि बच्चा बैठना पसंद ही नहीं कर रहा है। जैसे हमने प्ले वे मेथड वगैरह कर दिए, प्राइमरी स्कूल है तो बच्चा छोटा होता है, अब वो गलती से स्कूल आ गया तो ऐसी हालत स्कूल की देखी कि दोबारा मन नहीं कर रहा है, तो वेस्टेज एंड स्टैग्नेशन होगा। बहुत अच्छी बात ये भी कही। अगली बात उन्होंने कहा कि सिलेबस जो होना है वो बहुत कम कर दो आप लोग, आप इसको फन वे में ले लो, बच्चों को ज्यादा काम मत दे दो, बोझ नहीं बनना चाहिए, स्कूल ऐसा ना लगे कि बोझ बन गया, कम दे दो लेकिन किसी तरीके से उनको स्कूल आने दो। अगली चीज उन्होंने कहा कि एनवायरनमेंट, स्कूल वहां पे खोलो जो यहां पे एनवायरनमेंट बहुत अच्छा हो। अब मसला ये होता है कि स्कूल अक्सर हमारे रास्तों पे होते हैं, पूरे दिन गाड़ी का शोर ये वगैरह, एक पीसफुल मैनर में जो है टीचिंग होती है। एक तो पहले ये प्रॉब्लम भी है। अगली चीज कहते हैं कि हर वीक के अंदर अगर आप इंस्पेक्शन कर सकें तो अच्छा है, नहीं तो मंथ में कर लो। अब हमारे स्कूलों के अंदर इंस्पेक्शन होती है या नहीं होती, या आपको देखना पड़ेगा। ये वो चीज है जो जब हम लोग स्कूल के अंदर थे तो हमारे प्रिंसिपल जो है वो बहुत कोशिश करते थे कि वीकली बेसिस पे इंस्पेक्शन हो, और वो दोनों की करते थे, टीचर की अलग होती थी और स्टूडेंट की अलग होती थी, चेक एंड बैलेंस चलता था। अब क्या इंस्पेक्शन होती है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हॉलीडेज जो है एज पर रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। अब हॉलीडेज का मतलब ये बनता है कि भारत के अंदर सबसे ज्यादा रिलीजन है, अगर हम अपनी छुट्टियां मनाने के लिए आए तो मुझे लगता है कि फिर हमें पूरे साल छुट्टियां मिलेंगी। ऊपर से ऑलरेडी पेंडेमिक है, तो इन्होंने ये कहा था कि जो छुट्टियां होती हैं ना उनको कम कर दो आप। पता ऐसा चला कि हफ्ते में बच्चा सिर्फ दो ही दिन स्कूल आ रहा है, बाकी दिन सिर्फ हॉलीडे सेलिब्रेशन चल रहा है। तो हॉलीडेज को कम करके आप कोशिश कीजिए कि एटलीस्ट वीक के अंदर उनका छह दिन तो स्कूल के अंदर बीते, नहीं तो पता चला कि पूरे हफ्ते पूरे महीने में छुट्टी छुट्टी है, सैटरडे संडे मंडे ट्यूसडे, फिर वेडनेसडे को आ रहा है, फिर बच्चा बीमार भी हो रहा है। इन सारी रिकमेंडेशन को देख के ऐसा लगता है कि ये बंदा बड़ा ही सुलझा हुआ था, और अगर मैं अगर इसकी सारी चीजों को इंप्लीमेंट आज 21 सेंचुरी के अंदर करूं तो मुझे कोई कमी नहीं लग रही है Hartog Committee के अंदर। अंग्रेज होके ऐसी बात कर रहा है, फिक्स है, लेकिन प्रॉब्लम, प्रॉब्लम हर चीज के अंदर होती है। रिजल्ट ये हुआ कि ये रिकमेंडेशन जो आई ये 1929 को आई। बेटा यहां दिमाग समझिएगा, यहां पे करंट है। 1929 को ये कमेटी बनती है, Hartog Committee, लेकिन ये सिर्फ पेपर पे रही। ये बड़ी प्रॉब्लम रहती है। अच्छी बातें जब पेपर पे रह जाएं तो फिर मजा नहीं है। हुआ ऐसा कि इसकी रिकमेंडेशंस के ऊपर बात चल रही थी और उसी समय ये इंप्लीमेंट नहीं हुई, क्योंकि यूरोप के अंदर या अमेरिका आप मान लीजिए, वहां पे इकोनॉमिक डिप्रेशन पीरियड आ गया 1930 और 31, 1929 में अमेरिका में आया, फिर इंडिया में 1932-31 रहा था कि हालात जो है वो बहुत ज़्यादा खराब हो गए, क्योंकि अचानक से अमेरिका का शेयर मार्केट गिर गया था। आई होप आपने पढ़ा होगा, ये आपकी एनसीईआरटी बुक में भी है। अब सारे लोग इकोनॉमी के पीछे पड़ गए, स्कूल तो वैसे भी भूल गए। काश अगर उस समय Hartog Committee को पूरी तरीके से फॉलो किया गया होता तो आज हालात कुछ और होते। सिचुएशन वही है। अब आप देखो history रिपीट इटसेल्फ कैसे हुआ ये। अब हम आ जाते हैं करंट अफेयर्स में। अब ये जरा मुझे देखिएगा कि जो खतरा मुझे लग रहा है वो आपको है करंट में क्या बता रहा है। वो कह रहा है कि भारत ने रिसेंटली न्यू एजुकेशन पॉलिसी को अनाउंस किया right in the middle of the pandemic. जब पेंडेमिक चल रहा था उसी बीच में उन्होंने कहा कि हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी, मुझे वो Hartog Committee याद आ गई कि उसने भी वो रिकमेंडेशन तब दी जब इकोनॉमिक डिप्रेशन पीरियड आया, ना वहां के रहे ना यहां रहे। वरना अभी जब मैंने आपको उसकी रिकमेंडेशन बताई, आप खुद बताइए क्या उस रिकमेंडेशन में आपको कोई कमी लगी? सब सही बातें हैं, लेकिन जब चीजें पेपर पे रह जाएं तो फिर उनका कोई फायदा नहीं होता। भारत सरकार के द्वारा जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनती है, ये मिडल ऑफ द पेंडेमिक जुलाई के अंदर कहते हैं कि हम लोग करेंगे। मेन फोकस था bring the much needed transformation change. हम भी मानते हैं और आप भी मानते थे कि बहुत टाइम हुआ था एजुकेशन चेंज नहीं हो रही थी, तो हमने सोचा क्यों ना ऐसा किया जाए, थोड़ी सी ट्रांसफॉर्मेशन की जाए। लेकिन क्या ये राइट टाइम था? सवाल फिर से वही बनेगा। एक होता है खाली पेपर पे चीजें लिखना और एक होता है कि क्या राइट टाइम पे इंप्लीमेंट हो गया वो। अब सवाल ये बनता है कि new policy which is based on the skill and modern technology, यही है ना हमारा लोगो, यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी स्किल के ऊपर काम करेगी, मॉडर्न टेक्नोलॉजी, Hartog Committee का सेकंड पार्ट मान लीजिए। तो भाई स्किल और मॉडर्न टेक्नोलॉजी तब यूज होती है जब सब कुछ खुला हो। क्या हमने अपने टीचर्स को ट्रेनिंग दे दी? क्या पूरे स्कूलों के अंदर टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट हो गई? क्या सब स्कूलों के अंदर स्मार्ट बोर्ड यूज हो गए? क्या टीचर पूरी तरीके से लैपटॉप का यूज कर लेते हैं? क्या हमारे स्कूल्स के अंदर इलेक्ट्रिसिटी हो गई? अब ये कुछ सवाल है ना जो पूछने हैं हमें, क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी कहती है कि जो ट्रांसफॉर्मेशन होगी वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी के थ्रू स्किल्स प्रोवाइड करके होगी। अब मुझे समझ में नहीं आता, स्कूल तो बंद है, टीचर भी घर में है, अब स्कूल खुल रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी इंप्लीमेंट हो रही है। समझने की बात यह है कि क्या ये पेपर वाली इंप्लीमेंटेशन है या रियलिटी वाली है। सवाल वही बनेगा Hartog Committee का। अब प्रॉब्लम यहां पे जरा देखिए, there are certain challenge to implement the increasing education spend from 4% to 6% of GDP. अब टोटल हमारा जीडीपी में जो स्पेंड कर रहे हैं हम लोग वो कुछ वैरी करेगा, इंक्रीज किया गया पहले 4% से 6%। अब ये जो 6% है उसमें आप मुझे बताइए, स्मार्ट बोर्ड, उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी, क्या हम लोग सिर्फ इतने में कवर कर पाएंगे? जब यूरोप के लोगों की हम बात करते हैं तो 30-40% जीडीपी का वो सबसे ज्यादा एजुकेशन पे खर्च करते हैं। अब यहां पे स्पेंड करने की बात आएंगी तो स्कूल ये कहते हैं कि देखो हम लोग तो एजुकेशन को बेटर कर देते, लेकिन अभी सरकार की तरफ से फंड नहीं आया। अब बच्चा इस उम्मीद में बैठा है कि रिसेंटली ये कहा गया था कि हम लोगों को स्मार्ट बोर्ड से पढ़ाया जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप सिर्फ स्मार्ट बोर्ड से ही पढ़ सकते हैं, लेकिन अब बच्चे के दिमाग में आ गया ना कि ट्रांसफॉर्मेशन हो गई, अब आपको देना पड़ेगा, वरना Hartog Committee वाला मसला बन जाएगा। दूसरी बात, building the new infrastructure would be bit different, need a massive investment. अगर आप लोगों ने जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ट्रांसफॉर्मेशन की बात की गई है तो उसके लिए आपको क्लास को भी चेंज करना है, क्योंकि आप टाट पे बैठ के क्लासेस होंगी नहीं। बच्चे को पता है न्यू एजुकेशन पॉलिसी, आपको सबसे पहले क्या हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर पाए? नहीं, क्योंकि अभी हम पेंडेमिक में हैं। सेम जैसे Hartog Committee के अंदर जैसे वो कमेटी बनी और इकोनॉमिक डिप्रेशन पीरियड आया, सिर्फ वो पेपर पे रही। क्या न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी इसी दिशा की ओर जा रही है या हम अभी कुछ और चेंज ला सकते हैं? एक और चीज, हमारा फोकस इस बार ये है, improving the teaching standard, modern teaching methodology लानी है। क्या टीचर्स ने पूरी तरीके से ट्रेनिंग ले ली? क्या वापस वो अपने मेथड से तो नहीं पढ़ाना शुरू कर देंगे? अगर उन्होंने वापस वही मेथड अपनाया जो हमने चेंज किया तो फिर गलत है, क्योंकि एक बार आपने कह दिया था कि चेंज करना है हमें, तो फिर चेंज तब होना चाहिए था, ये समय वो होना चाहिए था। अगर स्कूल बंद है तो क्या हम टीचर की ट्रेनिंग पूरी करवा सकते थे? से यस और नो। अगर हम स्टेट वाइज भी टीचर्स की ट्रेनिंग करवा लेते तो शायद अभी फेज वाइज हमने कंप्लीट कर दिया होता, क्योंकि जब तक टीचर ट्रेन नहीं होगा तो स्टूडेंट्स हो गए। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो मुझे ये लगता है कि या तो हम लोगों ने बहुत जल्दी कर दी है, बहुत जल्दी कर दी कि हमने न्यू एजुकेशन पॉलिसी को इंप्लीमेंट करने के लिए हमें समय लेना चाहिए था। ऑलरेडी पता था कि पेंडेमिक है, और मुझे फिर Hartog Committee याद आती है जब वो 1929 के अंदर फ्लॉप हो गई, जबकि वो फ्लॉप होने वाली थी नहीं। उससे बेटर कमेटी मुझे नहीं देखने को मिली जिसने प्राइमरी एजुकेशन की बात की। रीजन ये था कि आपने राइट टाइम पे उसको इंप्लीमेंट नहीं करवाया। अब सवाल यूपीएससी की तरफ से बनेगा। मेंस में अगर हम देखें, examine this significant feature as well as the gap in the recent approved the new education policy of 2020। पता करिए जो गैप क्रिएट हो गया, एक तो इसका सिग्निफिकेंट फीचर्स भी बताइए और एज वेल एज ये भी बताइए कि जो गैप क्रिएट हो गया रिसेंट अप्रोच जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 की हुई, क्या गैप आ गया। गैप ये हुआ, आप टीचर ये कह रहा है कि कोई बात नहीं, नेक्स्ट ईयर हम लोग टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट करेंगे, यानी कि एक साल हम फिर से पीछे चल रहे हैं। सो एजुकेशन पॉलिसी अगर 2020 में आई तो ये मान लीजिए कि 2021 2022 तक हमें वेट करना पड़ेगा, ये 2023 को इंप्लीमेंट हो रही है। क्यों? क्योंकि इतने जल्दी आप ट्रेनिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर स्टैंडर्ड में नहीं ला सकते। फिर अगर ऐसी बात थी तो क्या आपको नहीं लगता कि हमें वेट कर लेना चाहिए था? ये राय मैं इसलिए दे रहा हूं क्योंकि मुझे खतरा ये लग रहा है कि अगर यही चीज 1929 में जब इकोनॉमिक डिप्रेशन पीरियड आया था तो फिर ये चीजें सिर्फ पेपर पे रही, फिर कभी इंप्लीमेंट नहीं हुई। सेम पेंडेमिक आया, आपने आवाज दे दी कि हम लोग अनाउंस कर रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये फिर आपको रिसेंट अप्रोच में कुछ गैप तो नहीं देखने को मिलेगी। उम्मीद करता हूं कि Hartog Committee और न्यू रिसेंट एजुकेशन पॉलिसी को आप लोग मिक्स करके बता सकते हैं। वैसे ये कमेटी इंडिया की सबसे बेस्ट कमेटी में से एक कमेटी मानी जाती है, जिन्होंने एजुकेशन पॉलिसी में उस समय एक नया चेंज लाया। और उम्मीद करता हूं कि इससे पहले भी अपने Hartog Committee के बारे में शायद पढ़ा हो, अगर नहीं पढ़ा था तो उम्मीद करता हूं कि आज इस क्लास के थ्रू आपको पता चला होगा कि Hartog Committee कौन सी कमेटी थी और क्या ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी सेम वैसे ही जा रही है जैसे Hartog Committee 1929, 1930, 31 को इकोनॉमिक डिप्रेशन पीरियड आता है और सारी की सारी जितनी रिकमेंडेशंस हैं वो फ्लॉप हो जाती हैं और ये पेपर पे ही रहा, फिर कभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ। क्या हम आने वाले दिनों में ये देख सकते हैं कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी वाकई में पेपर पे भी, पेपर से जाके प्रैक्टिकल शेप लेगी या फिर से वहीं पे आके रुकेगी? और ऑलरेडी मैं एक रिपोर्ट आपको पढ़ा चुका हूं कि हमारी बेसिक प्राइमरी एजुकेशन में बहुत प्रॉब्लम हो गई है, बच्चा बिल्कुल स्कूल नहीं जाना चाहता, जो रिपोर्ट बताई मैंने, न्यूमेरिकल से उसको पता नहीं है, रीडिंग फ्लॉप हो चुकी है, राइटिंग में बिल्कुल भी कुछ नहीं है। सो एक बहुत बड़ा चैलेंज है टीचर्स के लिए, गवर्नमेंट के लिए, लेकिन किया जा सकता है। बस सवाल यही बनेगा कि क्या हम लोगों को इतने जल्दी न्यू एजुकेशन पॉलिसी को अनाउंस कर देना चाहिए था।
So thank you so much. I hope आपको क्लास बड़ी अच्छी लगी होगी और कुछ आपने नया सीखा होगा। बेसिकली इन क्लासेस के अंदर हम लोग modern indian history को कंटेम्प्रेरी इंडियन यानी कि करंट सिचुएशन में पढ़ रहे हैं कि क्या हो रहा है। अब मिलूंगा एग्जैक्टली आपसे 12 बजे, जहां पे आज हम एक प्रोमिनेंट लीडर, एक बहुत ही बड़े लीडर की बात करेंगे जिनका नाम भगत सिंह था। देखेंगे कि किस तरीके से उन्होंने ये जो जलियांवाला बाग इंसिडेंट अभी जो बहुत ज़्यादा चर्चा में है, कैसी उनकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट बना, इस बार क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि जलियांवाला बाग के बारे में आप सब जानते होंगे। और बात करेंगे कि कौन-कौन से आर्टिकल उन्होंने लिखे और क्यों वो कहते हैं कि मैं अथीस्ट ही अच्छा हूँ रैदर देन कोई रिलीजन अपनाने से बेहतर है कि कोई धर्म ही ना हो। इस पे भी बात करेंगे। So see you exactly at 12 afternoon और लेट्स क्रैक इट पे मिलेंगे। और उसके बाद मेरी क्लास 3 बजे होगी, जहां पे हम आज यूनेस्को हेरिटेज साइट्स के बारे में बात करेंगे और ये क्लास आपकी अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे होगी। आप में से कोई भी बच्चा जो मेरे कोर्स में एनरोल करना चाहता है, 2 मंथ का कोर्स लेके आ रहा हूँ history का, और वो भी अपडेटेड वर्जन पे, जहाँ पे हम नई चीज़ें पढ़ेंगे। So use my code SUHAIL10। और अगर आपको मेरे किसी भी कोर्स के बारे में जानकारी हासिल करनी है, you can text me on UPSC Mentor Telegram channel, और आप मुझे मैसेज कर सकते हैं अनअकैडमी की लर्निंग ऐप से भी। Thank you so much, stay safe and stay blessed. अपने माता-पिता का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, कम पढ़िए, क्वालिटी पढ़िए और according to the need of UPSC पढ़िए। Stay safe and stay blessed, bye bye.